फरिदाबाद रेल्वे स्टेशन पर उस वक्त हर कंप मच गया जब जमू तवी से पूने जा रही जेलम एक्सप्रेस के पांच कोच में ब्रेक जाम हो गए अचानक चिंगारी और धुआ निकलने लग गया रेल अधिकारियों का कहना था कि यदि समय रहते इसे रिलीज नहीं कराया जाता तो ट्रेन के कोच में आग लगने की भी संभाव ना हो जाती प्लेटफर्म पर मौझूद करमचारी ने ततकाल पैनल और ट्रेन के गार को सूचना दी फिर ट्रेन को रोक कर जाम ब्रेक को रिलीज करवाय गया इस बीच 31 मिनट तक गाड़ी यहीं खड़ी रही और नए साल के पहले सफर पर निकले लोगों को परिशान होते देखा गया दोपहर एक बज़ कर 35 मिनट पर जेलम एक्सप्रेस ओल्ड फरिदाबाद रेल्वे स्टेशन के प्लेटफूर्म नमबर तीन पर आकर खड़ी हुई प्लेटफूर्म ड्यूटी कर रहे करमचारी को कोच के नीचे से तेज धुआ निकलता दिखाई दिया तो उसने तुरंट पैनल को सूचना दी लेकिन तब तक सिगनल हो चुके थे सूचना पर अधिकारी और गार्ड मोके पर पहुँचे जाँच के दोरान कोच के ब्रेक जाम मिले इन सभी कोच के ब्रेक लाल हो गए थे इसके चलते पांचों कोच से धुआ निकलने लगा था इस हाथसे को लेकर रेलवे स्टेशन पर अफरा तफरी मच गई यात्री भी खबरा गए फिलहाल रेलवे बिभाग की अधिकारियों और कर्मचारियों की सूजबूद से बड़ा हाथसा होने से टल गया इधर रेल अधिकारियों का कहना था कि यदि समय रहते इसे रिलीज नहीं कराया जाता तो ट्रेन के कोच में आग भी लग सकती थी ऐसे ही लेटेस को बरेपाने के लिए बेल आइकन को फ्लिक करें हमारी चैनल को लाइफ, शेर और सब्सक्राइब करें घन्यवाद रूद आप लोग सबस्क्राइब करें लोग सेडिक लनकार क्या सरूरिसटीय।